हेलो स्टूडेंट्स, मैं मनोहर चंदेलिया, टीम ZOOLOGY। आज हम डिस्कस कर रहे हैं मेजर फोर का, और इसमें सारे जो है वो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो आपके ये सारा समझ में आ जाए कि कहाँ कहाँ इसमें अपनी गलतियाँ रही है और आगे हम इनको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। क्लियर? तो स्टार्ट करें। इसमें आपको देखिए NEET का पैटर्न सबको अब पता चल चुका है कि NEET के पैटर्न में सिस्टम जो है वो अब कैसे रहेगा। 35 क्वेश्चंस ये आपके कंपलसरी होंगे शुरू के, और लास्ट के जो 15 क्वेश्चंस है उनमें से आपको कोई 5 क्वेश्चंस ये आप छोड़ सकते हो, 10 क्वेश्चंस उसमें से लेने। इसका मतलब आप समझ रहे हो कि मार्किंग जो होगी आपके, स्कोरिंग जो होगी वो 45 क्वेश्चन में से ही होगी। क्लियर यहाँ तक? तो हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 101, 101 है, choose the correct match with reference to excretory structure. उत्सर्जी संरचना के संबंध में सही विकल्प का चयन कीजिए। इकाइनस एक्सक्रीटरी ट्यूब गलत है, इकाइनस में एक्सक्रीटरी ऑर्गन एब्सेंट होता है। फेशियोला फ्लेम सेल्स करेक्ट है। Pila proboscis gland incorrect. Pheretima Malpighian tubule absent. Pheretima में क्या होता है? फेरेटिमा में नेफ्रिडिया होते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग करेक्ट ऑप्शन सेकंड हो जाएगा इसका, ये इसका करेक्ट आंसर हो गया। इसके बाद आप देखें नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 102, इसमें दिया हुआ है which of the following statement is correct for myxine. Myxine ध्यान अभी आपको साइक्लोस्टोमेटा है, मिक्सिन साइक्लोस्टोमेटा है जिसमें आपने पढ़ा है मिक्सिन होती है और पेट्रोमाइजोन है। तो मिक्सिन के लिए आपको क्या बताना है, इसमें करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है। They have a sucking and elongated mouth without jaw, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। विदाउट जो है ये बात इसकी सही है, लेकिन इनके अंदर जो है वो माउथ कैसा है, इलोंगेटेड माउथ बता रहा है, इसलिए ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। कैसा होता है? सकिंग एंड सर्कुलर माउथ होगा। क्लियर यहां तक? तो ये रॉन्ग हो गया। Open type of blood circulatory system in them wrong हो गया। क्लोज टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। Their body bearing 6 to 15 pairs of gill slits for respiration, ये करेक्ट है। उसके बाद their body covered with cycloid and ctenoid scales, ये इनकरेक्ट है।
क्या होती है? स्केल्स एब्सेंट होती हैं। दिया हुआ एनसीईआरटी में devoid of scales and paired appendages. Clear यहाँ तक? तो वो इसमें नहीं होते। तो थर्ड जो है वो ऑप्शन इसके लिए करेक्ट ऑप्शन होगा कि इनके अंदर क्या होता है, six to fifteen pair gill slits होती हैं, ये करेक्ट है, बाकी इसके लिए इनकरेक्ट है। Clear. Next question number one zero three, इसमें दिया हुआ है select the homothermic animal with mammary gland and oviparity. इसमें सबसे पहली चीज आपको यहां ध्यान देने की है होम्योथर्मिक। होम्योथर्मिक है इसका मतलब या तो एवीज या मेमेलिया। क्लियर। उसके बाद आगे आ जाएं with mammary gland and oviparity. Mammary gland present हो लेकिन ओवीपेरस हो, तो क्या होना चाहिए? प्रोटोथीरिया। और प्रोटोथीरिया का एग्जाम्पल इसमें कौन सा है? सेकंड प्लेटिपस जो है वो इसमें प्रोटोथीरिया है। क्लियर यहां तक? कॉर्वस ओवीपेरस है लेकिन मेमोरी ग्लैंड नहीं है। प्लेटिपस प्रोटोथीरिया, मेमोरी ग्लैंड भी प्रेजेंट है, मेमेलिया का मेंबर है लेकिन ओवीपेरस है। क्लियर। तो सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद आप देखें नेक्स्ट क्वेश्चन में, इसके बाद 104, which structure of cardiac muscle allow the cells to contract as a unit. हृदय पेशियों में ऐसी कौन सी संरचना है जो इसकी कोशिकाओं को एक इकाई के रूप में संकुचित होने के लिए सहायक होती है? तो क्या होता है इनमें? कार्डियक मसल्स में या हृदय पेशियों का विशिष्ट गुण होता है कि इनमें इंटरकैलेटेड डिस्क या अंतर्विष्ट डिस्क जो है वो इनमें पाई जाती है, जिसके कारण एक में आए हुए, एक फाइबर में आए हुए जो इंपल्स है वो आगे से आगे अगले फाइबर्स में जो है वो कंडक्ट हो सके। उसके लिए इनमें इंटरकैलेटेड डिस्क पाई जाती है, जिससे वो एक यूनिट के रूप में मूवमेंट या कॉन्ट्रेक्शन करते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो करेक्ट आंसर जो है वो इसमें क्या आना चाहिए? थर्ड जो है वो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, इंटरकैलेटेड डिस्क होनी चाहिए। क्लियर यहाँ तक? ये इसमें ऐसी होती हैं जो इनको एक यूनिट के रूप में कॉन्ट्रैक्ट करवाती हैं। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, select the mismatch with reference to various cells and their presence in animal body. मैं विभिन्न कोशिकाओं और जंतु शरीर में इनकी उपस्थिति के संदर्भ में गलत मिलान का चयन कीजिए। पहला इसमें क्या करना है, इनकरेक्ट जो है उसको आपको बताना है, मिसमैच जो सही मैच नहीं कर रहा है। इनमें chondrocytes, cartilage in limbs and hands correct, neurons, brain and spinal cord correct, ciliated cells, alveoli of lungs ये गलत है।
सिलिएटेड सेल्स नहीं होती। कहाँ होती है? फेलोपियन ट्यूब में हो सकती है, ट्रेकिया में हो सकती है, एपेंडाइमल एपिथेलियम में हो सकती है, लेकिन लंग्स की एल्वियोलाई में नहीं होती। वहाँ की ओनली स्क्वेमस सेल होती है, इसलिए ये इनकरेक्ट हो गया। मास्ट सेल्स कनेक्टिव टिश्यू के अंदर प्रेजेंट होती है, तो ये बाकी सारे सही है। मिसमैच कौन सा है? सिलिएटेड सेल्स वाला मिसमैच है, तो करेक्ट आंसर थर्ड हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? उसके बाद आप देखें next question, read the following statements carefully with reference to PEM, choose the option with all correct statements. PEM यहाँ क्या है? प्रोटीन एनर्जी मेलन्यूट्रिशन। यहाँ पीईएम जो है वो प्रोटीन एनर्जी मेलन्यूट्रिशन है, प्रोटीन और ऊर्जा की कमी से होने वाले रोग के बारे में। तो प्रोटीन और ऊर्जा की कमी से, प्रोटीन एनर्जी डेफिशिएंसी के कारण होने वाले जो डिजीज है वो मैरसमस और क्वाशरक्योर। तो यहाँ आपको क्या बताना है? मैरसमस और क्वाशरक्योर से रिलेटेड स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इनमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। क्लियर यहाँ तक? तो इसमें choose the following statements carefully with reference to PEM, choose the option with all correct statements. तो करेक्ट स्टेटमेंट्स के लिए बताना आपको, causes wasting of muscles in infants and children, शिशु और बच्चों में पेशियों की दुर्बलता, करेक्ट है, सही है, ये इसके कारण होता है, तो ये correct statement. Cause failure of growth and brain development, growth और ब्रेन डेवलपमेंट दोनों के लिए फेल्योर होता है। Some fat is left under the skin in marasmus, ये गलत है। किसके लिए आया ये? क्वाशरक्योर के लिए। ये क्वाशरक्योर के लिए सही होता है, मैरसमस के लिए गलत है। Kwashiorkor is found in a child less than 1 year of age. Kwashiorkor more than 1 year of age होता है, लेस देन 1 ईयर एज नहीं होता। क्वाशरक्योर एक साल से ज्यादा के बच्चों में होता है, मैरसमस कम के बच्चों में होता है, तो ये इसके लिए गलत हो गया। ये यहाँ क्या आना चाहिए था? मोर देन आता, more than 1 year of age तो सही होता, का मतलब ये भी रॉन्ग हो गया। तो सही जो स्टेटमेंट है वो कौन कौन से हैं? ए और बी इसके सही स्टेटमेंट है। फर्स्ट ऑप्शन इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर, समझ में आ गई बात? अब आगे चलें नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखें 107, all of the following enzymes are present in pancreatic juice except.
सभी एंजाइम पैनक्रिएटिक जूस में पाए जाते हैं सिवाय कौन से एंजाइम के? इनमें आपको वो एंजाइम छांटना है जो पैनक्रिएटिक जूस में नहीं होता हो। एमाइलेज एंजाइम पैनक्रिएटिक जूस में होता है, करेक्ट है, पैनक्रिएटिक एमाइलेज होता है। लाइपेज एंजाइम भी प्रेजेंट होता है, कार्बोक्सीपेप्टिडेज एंजाइम भी पेनक्रियाज में होता है, जो डुडिनम में ये सारे डुडिनम में फूड को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम हैं, तो ये सारे प्रेजेंट होंगे। न्यूक्लियोटाइडेज ये इसमें नहीं होता। कौन सा होता है? न्यूक्लियो, न्यूक्लिक एसिड से रिलेटेड जो एंजाइम होता है वो उसमें न्यूक्लिएज होता है। पेनक्रियाज के अंदर न्यूक्लिएज एंजाइम होता है जो न्यूक्लिक एसिड को न्यूक्लियोटाइड्स में डिसोसिएट करता है, न्यूक्लियोटाइड में तोड़ता है, और आगे न्यूक्लियोटाइड को न्यूक्लियोसाइड में तोड़ने के लिए न्यूक्लियोटाइडेज एंजाइम जो होता है वो कहाँ होता है? ये स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है। तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ये एंजाइम प्रेजेंट होगा जिसमें सक्कस एंटेरिकस जो होता है उसके साथ होता है। वहां जाके ये स्मॉल इंटेस्टाइन में या इलियम के अंदर फूड को डाइजेस्ट करता है। क्लियर यहाँ तक? तो न्यूक्लियोटाइडेज एंजाइम इसमें नहीं होगा, तो करेक्ट आंसर इसका क्या जाएगा? फोर्थ आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? तो ये इसमें हो गया न्यूक्लियोटाइडेज वाला। इसके बाद आप देखें next question number, which of the following factor is not favourable for formation of oxyhaemoglobin within the alveoli. Alveoli के अंदर या कुपिकाओं के अंदर ऑक्सीहीमोग्लोबिन बनने के लिए फेवरेबल कौन सा नहीं है? ऑक्सीहीमोग्लोबिन बनने के लिए यानी एसोसिएशन के लिए फेवरेबल कौन सा नहीं है? क्लियर? तो इसमें आप देखें ऑक्सीहीमोग्लोबिन बनने के लिए हाई PO2 है तो ऑक्सीहीमोग्लोबिन बनेगा, लो PCO2 है एल्वियोलाई में, ये भी बात सही है, वो भी ऑक्सीहीमोग्लोबिन बनाएगी। लो टेम्परेचर होता है, ये भी सही है, क्योंकि टिश्यूज में टेम्परेचर हाई होता है जहां ऑक्सीहीमोग्लोबिन डिसोसिएट होता है, जबकि एल्वियोलाई के अंदर क्या होता है, एल्वियोलाई में टेम्परेचर कम होता है जहां ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड होती है और ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है। हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन जो है वो इसके लिए फेवरेबल नहीं है, high hydrogen ion concentration favourable नहीं है। क्लियर यहाँ तक? हाई हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन होने का मतलब क्या हुआ? एसिडिक मीडियम होना। हायर हाइड्रोजन आयन जो है इसका होना, इसका मतलब होता है एसिडिक मीडियम का होना, और एसिडिक मीडियम है वहां CO2 concentration ज्यादा है, तो वहां O2 CO2 के, ये O2 haemoglobin के साथ प्रॉपर बाइंडिंग नहीं कर पाएगी, इसलिए इनमें क्या होगा, हाई हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन इसके लिए फेवरेबल नहीं है। तो क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। इसके बाद हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। Nerves from supraoesophageal ganglion in cockroach innervates A and B organ. Choose the option which correctly fill the blanks A and B. Cockroach में सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन, जिनको सेरिब्रल गैंग्लियन कहेंगे, उन सेरिब्रल गैंग्लियन से या सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन से जो नर्व अराइज हो रही है, जो नर्व निकल रही है, वो कहाँ जाती है? वो एंटीना में और कंपाउंड आई में जाती है। कहाँ जाएंगी वो नर्व? एंटीना और कंपाउंड आई में जाती हैं। तो करेक्ट आंसर ए और बी के लिए क्या आना चाहिए? ए और बी के लिए करेक्ट आंसर आ जाएगा एंटीना एंड कंपाउंड आईज। तो फर्स्ट आंसर इसके करेक्ट आंसर जो है वो इसमें हो जाएगा कि ये सेरिब्रल गैंग्लियन से या सुप्राइसोफेजियल गैंग्लियन से अराइज होने वाले नर्व कहाँ इंपल्स को कंडक्ट कर रही हैं, तो ये एंटीना में और कंपाउंड आईज में। क्लियर? तो ये करेक्ट आंसर इसका फर्स्ट हो जाएगा। इसके बाद देखें next question. Given below is a diagrammatic representation of right pelvic girdle and lower limb bones. ये डायग्राम पेल्विक गर्डल को और लोअर लिम्ब बोन को रिप्रेजेंट कर रहा है। इस डायग्राम में choose the correct option with reference to wrongly matched. तो इसके लिए रॉन्ग मैच जो है उसको आपको आइडेंटिफाई करना है, यानी रॉन्गली लेबल्ड, गलत तरीके से लेबल किया गया जो नाम है वो इसमें कौन से हैं। इसमें आप यहाँ देखें इलियम ये करेक्ट है, पूरी को कोक्सल बोन कह रहे हैं इसको, इलियम इस्चियम प्यूबिस दोनों को मिला के कोक्सल बोन कह रहे हैं, ये भी सही है। ये सेक्रल बोन होती है जो क्या है, सेक्रल वर्टिब्री है। और उसके बाद ये इस्चियम प्यूबिस है, ये दोनों इस्चियम और प्यूबिस दोनों गलत दे रखे हैं। प्यूबिस ये है और इस्चियम नीचे वाली है, तो ये दोनों इस्चियम और प्यूबिस जो है वो इसमें रॉन्ग लेबल्ड कर रखी है। तो प्यूबिस एंड इस्चियम ये इसका फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, इस्चियम और प्यूबिस। क्लियर? तो ये इसमें फर्स्ट हो गया। और इसके बाद देखें next question, choose the incorrect statement with reference to the mechanism of muscle contraction. पेशी संकुचन की क्रियाविधि के लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट को या गलत कथन को पहचानना है। तो गलत कथन जो है उसका चयन करना है। तो पहला स्टेटमेंट है muscle contraction is initiated by a signal sent by the CNS via sensory nerve. पेशी संकुचन की क्रिया किससे प्रारंभ होती है? जो सीएनएस से सेंसरी नर्व के द्वारा लाए गए जो सिग्नल है उनके कारण मसल कॉन्ट्रैक्शन शुरू होता है। तो ये चीज ही यहाँ गलत हो गई। सेंसरी नर्व के द्वारा लाई गई सूचनाओं के द्वारा नहीं होता। कौन सी होती है? यहाँ मोटर नर्व अगर होती तो इसका करेक्ट हो जाता है स्टेटमेंट। तो पहला स्टेटमेंट इसके लिए इनकरेक्ट हो गया, तो आंसर इसका सीधा सीधा फर्स्ट आंसर ही चला जाएगा। क्लियर यहाँ तक ये हो गया। इसके बाद आप देखें नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 112, इसमें दिया हुआ है which of the following sex hormones produced anabolic या synthetic effect on proteins and carbohydrate metabolism. तो प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की मेटाबॉलिज्म पर एनाबॉलिक इफेक्ट जो है वो कौन से हार्मोन के कारण होता है? एनसीईआरटी में दिया हुआ है पूरी तरीके से। कौन सा हार्मोन है? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन या एंड्रोजन हार्मोन है, वो एनाबॉलिक इफेक्ट करता है। तो ये इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के कारण जो है वो इनमें एनाबॉलिक इफेक्ट होते हैं। क्लियर? एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक का मतलब, एनाबॉलिक का मतलब सिंथेसाइजिंग, बनाने वाला, कैटाबॉलिक प्रोटीन को, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने वाला। क्लियर? तो एनाबॉलिक जो हार्मोन है वो कौन सा है? टेस्टोस्टेरोन है। क्लियर? इसके बाद नेक्स्ट आप देखें 113, which part of the brain is responsible for analysis of neural impulses of the image formed on the retina. तो रेटिना के ऊपर जो इमेज फॉर्म हो रही है वहां के इंपल्सेस को कलेक्ट करके उसकी प्रॉपर एनालिसिस कौन सा पार्ट करेगा? तो इस सेरिब्रम का विजुअल पार्ट जो होता है, विजुअल कॉर्टेक्स जो होता है सेरिब्रम में, वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। सेरिब्रम में विजुअल कॉर्टेक्स जो होता है उसका ऑक्सीपिटल लोब के अंदर प्रेजेंट होता है, वो पार्ट इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। तो सेकंड ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा, visual cortex of cerebrum. Clear यहाँ तक? तो सेरिब्रम का विजुअल कॉर्टेक्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल पार्ट है। उसके बाद आप देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट है number of QRS complex that occur in the ECG in a given time period determine. तो ईसीजी से आप किस चीज को डिटरमाइन कर सकते हैं एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन में। सपोज that कोई ईसीजी आपने देखा कि ये किसी आदमी में बनने वाली ईसीजी है, ये हो गए इस टाइप से ईसीजी होती है, फिर ये आ गई, तो ये ऐसे इनके अंदर ये आपने देखा इस तरीके से ईसीजी होती है। तो ईसीजी के अंदर बनने वाले जो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है, क्या पूछ रहा है ये, ईसीजी में बनने वाले ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो है वो किस चीज को डिटरमाइन कर सकते हैं? तो ये इसकी हार्ट बीट की रेट को या हृदय स्पंदन दर को इंडिकेट कर सकते हैं, ये उसको डिटरमाइन कर सकते हैं कि पाँच मिनट में आदमी में इतनी बार हार्ट बीट हो रही है तो उसकी पर मिनट की रेट यानी क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स इतनी बार आ रहा है, इसका मतलब पर मिनट की जो रेट है वो उसकी क्या रही है। क्लियर यहाँ तक? तो इससे हार्ट बीट रेट को जो है वो आप डिटरमाइन कर सकते हैं। कार्डियक आउटपुट, स्ट्रोक वॉल्यूम, इनका या हार्ट की स्ट्रेंथ का, इनका पता इससे नहीं लग पाता। क्लियर यहाँ तक? तो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स से जो काउंटिंग कर सकते हैं वो हम उसकी हार्ट बीट रेट को जो है वो डिटरमाइन कर सकते हैं। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट आप देखें, which contractile layer of the vein is predominantly thinner than the artery in human. मानव में आर्टरी जो होती है तो मानव के अंदर वेन के अंदर उसकी कौन सी कॉन्ट्रेक्टाइल लेयर, संकुचनशील स्तर जो है वो धमनियों से पतला होता है। तो धमनी से पतला जो है वो कॉन्ट्रेक्टाइल लेयर जो है वो उसमें कौन सी लेयर के कारण जो है वो सिराएं या वेंस की जो वॉल है वो थिन होती है। तो किसके कारण? ये इसकी मिडिल लेयर के कारण होती है, जिसको क्या कहेंगे? तो मिडिल लेयर के कारण होगी, जिसको कहेंगे ट्यूनिका मीडिया। तो इसमें थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा, ट्यूनिका मीडिया की जो मोटाई है वो उसमें कम होती है। क्लियर यहाँ तक? इसके बाद next, long exposure to stone dust, पत्थर की जो डस्ट, धूल निकलती है, stone dust can give rise to inflammation leading to formation of fibrous tissue and thus causing serious lung damage. Such an occupational respiratory disorder is. अगर किसी व्यक्ति में, किसी आदमी में जो है वो डस्ट, स्टोन डस्ट जो निकल रही है, ऐसे कईयों में सीमेंट फैक्ट्रियों में इनमें काम करने वाले जो लोग होते हैं उनके अंदर जो डस्ट आ रही है वो डस्ट फाइब्रस टिश्यू जो है वो बनाती है। लंग्स के अंदर सांस के साथ जो आ रही है वो फाइब्रस टिश्यू बनाती है और उसके कारण जो है वो लंग डैमेज जैसी बीमारियां जो है वो इसमें हो जाती है। तो ऐसी बीमारियों में such an occupational Such an occupational respiratory disorder is, इस तरह का व्यावसायिक रोग है तो कौन सा होगा? सिलिकोसिस। तो ये डस्ट पार्टिकल के अंदर सांस के साथ आने के कारण लंग्स के ऊपर फाइब्रस टिश्यू का डिपोजिशन कर देता है, तो सांस लेने में परेशानी होने लग जाती है। क्या कहेंगे इसको? सिलिकोसिस। तो ये डिजीज है वो सिलिकोसिस होगी। उसके बाद आप देखें next, in which of the following part of the nephron the filtrate is isotonic to blood plasma. Nephron के कौन से पार्ट में फिल्ट्रेट ब्लड प्लाज्मा के समपरासरी या आइसोटोनिक होता है? तो ब्लड प्लाज्मा के अंदर जो फिल्ट्रेट होता है उस फिल्ट्रेट के अंदर क्या होता है उसका 300 मिलीऑस्मोल पर लीटर, ये इसकी ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन होती है ब्लड प्लाज्मा में। तो ब्लड प्लाज्मा की ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन इतनी है, इसके इक्वल ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन जो है वो नेफ्रॉन के कौन से पार्ट में होती है? तो इसके इक्वल ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन जो है वो कहाँ होती है? आउटर कोर्टेक्स में। तो नेफ्रॉन में आपको ध्यान होगा इस टाइप की जो है वो नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर है, और ये नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर में फिर ये लूप ऑफ हेनले है, और उसके बाद ये डीसीटी जो कलेक्टिंग डक्ट के अंदर ओपन हो रही है। क्लियर यहाँ तक? ये जो आउटर कॉर्टेक्स पार्ट होता है इसके अंदर ये 300 मिलीऑस्मोल पर लीटर है। तो इसके अंदर अब आपको करेक्ट आंसर इसके अकॉर्डिंग पहचानना है। प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, ये सही है, यही तो है यहाँ पे प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल ही है यहाँ, तो प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल जो है वो करेक्ट हो जाएगा। Descending limb of loop of Henle, ascending limb, ये सारी कहाँ है, यहाँ तक आते आते 600, 900, फिर 1200 मिलीऑस्मोल पर लीटर हो जाती है। क्लियर यहाँ तक? तो ब्लड प्लाज्मा के इक्वल जो होती है वो कहाँ होती है? प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में या पीसीटी में ये इसके इक्वल होती है। करेक्ट आंसर इसका फर्स्ट ही हो जाएगा। उसके बाद आप देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट है डायूरेटिक्स आर सब्सटेंसेस that, एक होते हैं एंटी यूरेटिक, एंटी डायूरेटिक और एक होते हैं डायूरेटिक। डायूरेटिक का मतलब जिसके कारण यूरिन ज्यादा बन रहा हो, और एंटी डायूरेटिक जो यूरिन को कम बनाती है। क्लियर यहाँ तक? जैसे एडीएच है, एडीएच है वो यूरिन को कम बनाता है, जो वाटर का रीएब्जॉर्प्शन ज्यादा कर लेता है जिससे कम यूरिन बने, तो वो एंटी डायूरेटिक्स है। डायूरेटिक्स का मतलब है जिसके कारण यूरिन ज्यादा बनता हो, इसका मतलब कौन से सब्सटेंसेस?
जो रीनल रीएब्जॉर्प्शन को डिक्रीज करते हो, रीनल रीएब्जॉर्प्शन को रिड्यूस करते हो। तो रीनल रीएब्जॉर्प्शन, किडनी से जो फिल्टर होके जाने वाला जो पार्ट है उसका रीएब्जॉर्प्शन कम जिसमें होता हो उसको कहेंगे डायूरेटिक्स, और जो ज्यादा करता हो रीएब्जॉर्प्शन वो एंटी डायूरेटिक्स। क्लियर? तो diuretics are substances that slow renal reabsorption of water, increase renal reabsorption, cause anuria, एकदम ही एनूरिया, यूरिन निकलने ही नहीं दे, ऐसा भी पॉसिबल नहीं है। प्रमोट रिलीज ऑफ एडीएच, तब वो क्या है, एंटी डायूरेटिक हो जाएगा। तो ये इनके अंदर जो है वो फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो क्या करता हो, वाटर रीनल रीएब्जॉर्प्शन के अंदर वाटर का रीएब्जॉर्प्शन कम करवाता हो। क्लियर यहाँ तक? वो होगा डायूरेटिक्स। क्लियर? इसके बाद नेक्स्ट देखें, which of the following hormone can not be included in same chemical group. इनमें से सेम केमिकल ग्रुप में कौन सा इंक्लूड नहीं है? एल्डोस्टेरोन, कॉर्टिसोल, थायरोक्सिन, प्रोजेस्टेरोन। तो इनमें ये स्टीरोइड, पहला स्टीरोइड है, दूसरा भी स्टीरोइड है, तीसरा भी ये चौथा स्टीरोइड है, तीसरा ये एमिनो एसिड डेरिवेटिव है, ये एमिनो एसिड का डेरिवेटिव है जो किससे बन रहा है, आयोडीन और किससे, एक तो इनके अंदर जो है वो आयोडीन है और आयोडीन के साथ साथ जो है वो ये टायरोसिन एमिनो एसिड है वो इनके अंदर होते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो ये इनके अंदर जो है वो एमिनो एसिड डेरिवेटिव है, बाकी सारे स्टीरोइड है। तो कौन सा हो गया, थायरोक्सिन जो है वो इसमें सबसे अलग हो गया। थर्ड आंसर हो जाएगा। पूछा क्या, which of the following hormone can not be included in same chemical group. तो बाकी तो सब सेम केमिकल ग्रुप के है, सब स्टीरोइड है, केवल थायरोक्सिन इसमें स्टीरोइड नहीं है। क्लियर? तो इसके बाद next question, secretion of epididymis, vas deferens, seminal vesicle and prostate are essential for. इनमें इनके epididymis, vas deferens, seminal vesicle, prostate gland, इन सब के सिक्रीशन किस लिए जरूरी है, क्यों एसेंशियल है? एनसीईआरटी से पूरी ऐसे जैसी एज it line है। तो ये किसके लिए एसेंशियल है? Maturation and motility of sperms. Correct answer second ही हो जाएगा कि ये मैचुरेशन, स्पर्म्स के मैचुरेशन और मोटिलिटी के लिए ये जरूरी होते हैं। क्लियर? इसके बाद next question, estrogens, progestogens, cortisol, prolactin, thyroxine hormone are increased several folds in the maternal blood during pregnancy. Pregnancy के दौरान ये सारे हार्मोन्स मादा में कई गुना बढ़ जाते हैं।
Pregnancy increased production of these hormones doesn't essential for, ये किस काम के लिए जरूरी नहीं है? ऐसा कौन सा काम मदर में जो है वो ऐसा हो रहा है जिसके अंदर इन हार्मोन्स का हायर प्रोडक्शन या बढ़ा हुआ प्रोडक्शन जरूरी नहीं है। तो इसमें आप देखें supporting fetal growth, fetal growth के लिए जरूरी है। Metabolic changes in mother, mother की मेटाबॉलिक रिएक्शन की रेट को इंक्रीज करने के लिए भी ये जरूरी है। मेंटेनेंस ऑफ प्रेगनेंसी, उसके लिए भी प्रोजेस्टेरोन जरूरी है। Maturation of new follicle in ovary, ovary में नए फॉलिकल की मैचुरेशन के लिए इसका कोई रोल नहीं है। क्यों? क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम फॉलिकल की मैचुरेशन नहीं होती, तो फॉलिकल की मैचुरेशन के लिए इसमें इसका कोई रोल नहीं होता। क्लियर? इसके बाद आप देखें next, a fetal sex determination test based on chromosomal pattern in amniotic fluid surrounding the developing embryo is amniocentesis. सीधा सीधा करेक्ट आंसर जो है वो इसका सेकंड हो जाएगा। ये टेक्निक क्या होती है? एमनियोसेंटेसिस होती है। क्लियर? इसके बाद next, severe symptomatic complications of sexually transmitted disease are, STDs का गंभीर लक्षणों में कौन से लक्षणों को शामिल करेंगे? क्लियर? तो सीवियर सिम्टम जो है वो इनके कौन से हैं? इनमें आप देखें fluid discharge, slight pain in genital organs, ये कॉमन सिम्टम है। Itching and swelling in genital organs common symptom है। Pelvic inflammatory disease and ectopic pregnancy, ये क्या इनके ये कॉम्प्लिकेशंस जो है वो इनमें आ जाते हैं। ये थर्ड होगा। अगर सही टाइम रहते हुए एसटीडीज का ट्रीटमेंट नहीं होता है तो इस तरह की कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं जिनमें pelvic inflammatory disease, ectopic pregnancy. Clear? तो ये इसमें हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट है genotype of parents, blood group which can not produce same blood group type in genotype of their offsprings. जनकों के रक्त समूह का जीनोटाइप जो अपनी संततियों के समान रक्त समूह के जीनोटाइप को उत्पन्न नहीं कर सकता है, वो कौन सा पॉसिबल है? तो इनमें अगर आप पहला इसमें हम करके देखें, जैसे पहला लेके देखें तो पहले में अगर आप लें तो आई ए आई ए है और आई ए आई बी है।
समझ लेना इसको पहले। अब इससे जो नई प्रोजेनी बनेगी, इसमें जैसे आई ए आ गया, आई ए आ गया, इसमें क्या बन गए, आई ए और आई बी आ गए। अब अगली जो प्रोजेनी इनकी बन रही है इसमें क्या क्या आ गए, आई ए आई ए। तो आप देख रहे हो ये तो अपने पेरेंट जैसे आ गए, तो ये पॉसिबल नहीं है। I A I B, I B I B, इसको भी अगर आप करोगे तो ये आई ए और ये आई बी, इनका क्रॉस करते ही ये आई ए आई बी आ जाएगा। तो आई ए आई बी आ गया, इसका मतलब ये भी अपने पेरेंट जैसा आ जाएगा। तीसरा अगर आप देखें ये इनके अंदर है आई ए, फिर दूसरा आई बी, फिर इधर है आई जीरो आई जीरो। इसमें आप अगर देखें तो किसी भी कंडीशन में ये जीनोटाइप जो है वो इनकी प्रोजेनी का नहीं आएगा। समझ में आ गई ना कौन कौन सी प्रोजेनी आएगी इसकी। पहली एक प्रोजेनी जैसे आई ए आई जीरो आ जाएगी, दूसरी प्रोजेनी आ जाएगी आई ए आई जीरो, तीसरी प्रोजेनी आई बी आई जीरो और चौथी प्रोजेनी आई बी आई जीरो। समझ रहे हो बात को? तो ये अपने जनकों से एकदम से, अपने पेरेंट्स से एकदम डिफरेंट आ रहे हैं, कोई भी जगह प्रोजेनी अपने पेरेंट जैसी नहीं आ रही। क्लियर यहाँ तक? तो क्या होना चाहिए, करेक्ट आंसर इसका थर्ड हो जाएगा। तो इसमें आप देख रहे हो थर्ड आंसर इसका करेक्ट रहेगा। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन है find out the sequence of genes on chromosome if crossover value between P and Q, R and S, P and S, Q and R, P and R are 4%, 8%, 10%, 14% and 18% respectively. तो सीक्वेंस आपको देखनी है, तो इसके लिए आपको ध्यान होगा क्रोमोसोम मैप बनाना होता है। इस क्रोमोसोम मैप में सबसे पहले अगर इस तरह के क्वेश्चन अगर आपके पास आ रहे हैं तो इस तरह के क्वेश्चन में सबसे पहले जो है वो हम क्या कर लेते हैं, इनके अंदर सबसे पहले क्रोमोसोम मैप बनाने के लिए एक स्ट्रेट लाइन लेते हैं, जिनमें आप सबसे पहले जो सबसे कम रिकॉम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी जिसकी आ रही है, सबसे कम जो इनके अंदर क्रॉस ओवर वैल्यू आ रही है उनको आप ले लें। तो क्रॉस ओवर वैल्यू सबसे कम पी एंड क्यू इनके बीच में आ रही है 4%। ये क्रॉस ओवर वैल्यू सबसे इनके बीच में आ रही है किस किस के, पी एंड क्यू, कितनी है, 4% आ गई।
इसके बाद आप देखें आर एंड एस इनके बीच है एट परसेंट, are and S इनके बीच में एट परसेंट। तो यहाँ सपोज that आपने आर ले लिया और फिर एस इससे थोड़ी दूर हो गया, तो यहाँ इनके अंदर जो है वो कितनी है, एट परसेंट है, यहाँ इनके बीच में एट परसेंट हो गई। अब उसके बाद यहाँ एट परसेंट है, तो यहाँ इनके बीच जो क्रॉसिंग ओवर आ रहा है, ये सॉरी क्रॉस ओवर वैल्यू आ रही है, वो आ रही है एट परसेंट। अब आप देखें आगे, अब इसमें आपको ऊपर नीचे करके देखना पड़ेगा कि कहाँ ये सही है या आगे पीछे करना चाहिए। अब उसके बाद आ रहा है P and Q, R and S, P and S, इनके बीच पी एंड एस के बीच आ रही है टेन परसेंट, पी और एस के बीच टेन परसेंट। तो अगर आप इसको यहाँ रख रहे हैं, पी और एस के बीच टेन परसेंट आ रही है, तो आप यहाँ तो आप समझ सकते हो कि एस यहाँ अगर रहे तो ये तो ज़्यादा हो जाएगी, तो पॉसिबल नहीं है। क्या होना चाहिए, एस इससे पहले अगर पॉसिबल हो सके तो इसको पहले लेके देखो, यहाँ अगर ये, क्योंकि यहाँ फोर परसेंट तो यही हो गई और एट परसेंट ये हो गई, तो ट्वेल्व परसेंट तो यही हो गई, और क्यू और आर के बीच में भी है डिस्टेंस है, इसलिए यहाँ क्या होना चाहिए, यहाँ एक बार सीक्वेंस को फिर उल्टा करके देखो, एस को पहले लेके देख लो, आर को यहाँ लेके देख लो, तो पी और एस के बीच कितनी है, पी एंड एस थर्ड वाली टेन परसेंट, तो पी और एस के बीच टेन परसेंट, ये क्रॉस ओवर वैल्यू हो गई। और उसके बाद P and Q and R, Q and R के बीच कितनी है, क्यू एंड आर के बीच फोर्टीन परसेंट, तो क्यू एंड आर, ये क्यू एंड आर इनके बीच फोर्टीन परसेंट, और उसके बाद है P and are, in P and R के बीच है एटीन परसेंट, तो पी ये है, आर ये है, तो पी और आर के बीच यहाँ तो फोर परसेंट ये हो गई, फोर्टीन परसेंट ये हो गई, तो यहाँ एटीन परसेंट पॉसिबल है, सही हो जाएगी। और ये यहाँ टेन परसेंट हो गई, तो अगर क्यू और एस के बीच अगर पूछ ली जाए तो कितनी होनी चाहिए, ये सिक्स परसेंट जो है वो इनके बीच वैल्यू होनी चाहिए। क्लियर? तो अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेते कि क्यू और एस के बीच क्रॉस ओवर वैल्यू क्या है, तो सिक्स परसेंट, और इसके हिसाब से सीक्वेंस पूछी है तो क्या आनी चाहिए, सीक्वेंस इसके हिसाब से सही चल रही है, पी क्यू एस आर, तो करेक्ट आंसर क्या जाएगा, पी क्यू एस आर। पहला आंसर जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट।
तो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट दिया हुआ given below is a pedigree chart showing the inheritance of a certain trait in human. इसमें क्या बताना आपको, एक पेडिग्री चार्ट दिया हुआ है और उस पेडिग्री चार्ट में आपको बताना है कि ये किस तरह की ट्रेट को जो है वो एक्सप्लेन कर रहा है। तो the best possible explanation of trait traced in the above chart is, तो इसमें आप देख रहे हैं पहले में मेल इफेक्टेड था, ये मेल इफेक्टेड है। दूसरे में भी फीमेल प्रोजेनी है, वो सब नॉर्मल है, ओनली मेल इफेक्टेड है। क्लियर। अगली प्रोजेनी में भी अगर आप देखें तो ओनली मेल इफेक्टेड है, कहीं भी फीमेल इफेक्टेड नहीं आ रही। इसका मतलब क्या होना चाहिए, वाई लिंक्ड इनहेरिटेंस है। तो ये वाई लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट, ये वाई लिंक्ड में एक ही दे रखा है, तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ये क्या है, वाई लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है। क्लियर। तो ये वाई लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट हो गई। इसके बाद नेक्स्ट समझ में आ गया ना भाई, ये केवल मेल टू मेल इनहेरिटेंस हो रही है, टोटली होलैंड्रिक इनहेरिटेंस है, इसलिए क्या हो गया, वाई लिंक्ड इनहेरिटेंस हो गई। तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद आप देखें next 127, which is the correct option for number of linkage group is. Linkage group या संलग्न समूहों की संख्या के लिए कौन सा विकल्प सही है? तो पहला फर्स्ट स्टेटमेंट दे रखा है सेवन फॉर मेज, इनकरेक्ट हो गया है, मेज में नाइन लिंकेज ग्रुप होते हैं। Does not include sex chromosome, sex chromosome को इसमें इंक्लूड करते हैं क्योंकि एक्स क्रोमोसोम्स के जो सॉरी हैप्लोइड सेट के जो नंबर होते हैं वो लिंकेज ग्रुप होता है, और उसके साथ साथ एक्स और वाई डिफरेंट डिफरेंट अगर होते हैं तो वहां इनके अंदर दोनों लिंकेज ग्रुप माने जाएंगे, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। Always equal to the number of diploid set of chromosome, ये डिप्लॉइड सेट ऑफ क्रोमोसोम के नंबर के इक्वल नहीं होकर हैप्लोइड सेट के नंबर के इक्वल होते हैं, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। 24 इन ह्यूमन मेल ये करेक्ट है क्योंकि ह्यूमन मेल जो होते हैं उनके अंदर 23 पेयर होते हैं, इन 23 पेयर में 22 पेयर हैप्लोइड सेट के नंबर हो गए 22, और उसके बाद ये एक पेयर जो होता है इसमें एक्स एंड वाई दोनों सेपरेट टाइप के डिफरेंट टाइप के क्रोमोसोम है, इसलिए ये क्या हो गया, तो ये ट्वेल्व ट्वेंटी टू पेयर ये हो गए, एक ये हो गया और एक ये हो गया, तो टोटल 24 पेयर जो है वो किसमें होंगे, ह्यूमन मेल में 24 है फीमेल में दोनों एक्स क्रोमोसोम होते हैं, दोनों सेम क्रोमोसोम होते हैं, इसलिए अगर यहाँ एक बात आप हमेशा ध्यान रख लें, अगर यहाँ ह्यूमन फीमेल के बारे में आ जाता तो 23 होते हैं। ह्यूमन फीमेल में लिंकेज ग्रुप 23 होते हैं, ह्यूमन मेल में 24 हो जाएंगे। क्लियर? तो करेक्ट आंसर फोर्थ हो जाएगा इसका। इसके बाद आप देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट है prognathous face with brain size of 1400 cc live in Near East and Central Asia between 1 lakh to 40,000 years back, used hide to protect their body is. किस तरह का मैन था ये? इस तरह के सिम्टम, इस तरह के कैरेक्टर जिसमें देखे गए तो वो क्या था? निएंडरथल मैन था। करेक्ट आंसर इसका सेकंड हो जाएगा। उसके बाद आप देखें next, which type of animals evolved from thecodonts? Thecodonts से किस तरह के जंतुओं का विकास हुआ? तो थीकोडोंट से ये देखिए आपके एक ग्राफ जो है वो आपके एनसीईआरटी की बुक में दे रखा है, जिसमें सबसे पहले अर्ली रेप्टाइल्स दे रखे हैं। अर्ली रेप्टाइल्स से एक तरफ दे रखा है सोरोप्सिड और दूसरी तरफ दे रखा है सिनेप्सिडा। सोरोप्सिडा और एक तरफ सिनेप्सिडा दे रखा है। सिनेप्सिडा से आगे पेलिकोसोर्स, पेलिकोसोर्स से आगे मैमल्स इवोल्व हैं। सोरोप्सिडा के अंदर ही जो है वो एक ब्रांच है थेरेप्सिड, इनके अंदर एक ब्रांच जो है वो थेरेप्सिड होती है। उस थेरेप्सिड से दिखा रखे हैं तीन एनिमल्स, जिनके अंदर एक तो इन थेरेप्सिड वाले एनिमल्स में क्रोकोडाइल दे रखा है, ऊपर ऊपर लास्ट में देखें क्रोकोडाइल दे रखा है, डायनासोर्स दे रखा है, उसके आगे दे रखा है ये एक्सटिंक्ट हो गए डायनासोर्स, और एक तरफ दे रखा बर्ड्स। ये आपको ध्यान होगा भी एनसीईआरटी में चार्ट है पूरा। तो थीकोडोंट से या जो सॉरी यहाँ थेरेप्सिड की जगह सॉरी ये है यहाँ थेरेप्सिड की जगह जो है वो थीकोडोंट है, तो यहाँ ये थीकोडोंट, तो इन थीकोडोंट के अंदर जो है वो क्या क्या दे रखे हैं, क्रोकोडाइल, डायनासोर और बर्ड्स दे रखे हैं। तो करेक्ट आंसर जो है वो इसके अकॉर्डिंग इसका फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, ये इससे इवोल्व है। उसके बाद हम बात करें आगे, तो आगे नेक्स्ट जो है वो वन थर्टी, 130 में दिया हुआ है evolution is not a directed process in the sense of determinism. निश्चयवाद के अर्थ में विकास एक प्रत्यक्ष प्रक्रिया नहीं है, it is a stochastic process which based on chance events in nature and chance mutation in organism. NCERT की क्लियर कट लाइन है ये, तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आप देखें तो इसमें फोर्थ ऑप्शन हो गया।
और इसके बाद next question, embryological support for evolution proposed by Ernst Haeckel. इसके इवोल्यूशन के एम्ब्रियोलॉजिकल जो एविडेंस दिए थे वो किसने दिए थे? एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस जो है वो इसके दिए थे अर्नस्ट हैकल ने, जिसको डिसअप्रूव्ड किसने किया? वॉन बेयर ने। अर्नस्ट वॉन बेयर ने जो है वो इसको डिसअप्रूव्ड कर दिया था। करेक्ट आंसर आ जाएगा इसका फर्स्ट, वॉन बेयर ने। क्लियर? उसके बाद next, method technique utilizing X-rays to generate three dimensional image of the internal organs of the body is. शरीर के आंतरिक अंगों की थ्री डी इमेज तैयार करने के लिए एक्सरेज का उपयोग करना, ये कौन सी टेक्निक या मेथड है? तो ये होती है इनमें कंप्यूटेड टोमोग्राफी। तो कैंसर को डायग्नोज करने के लिए टेक्निक काम में ली जाती है जिसमें किसी इंटरनल ऑर्गन में अगर कैंसर हो रहा है तो उसका पता लगाने के लिए उसकी थ्री डायमेंशनल इमेज तैयार की जाती है। उस थ्री डायमेंशनल इमेज तैयार करने के लिए एक्सरेज को एक्सपोज किया जाता है उसके ऊपर। क्लियर यहाँ तक? तो वो टेक्निक है कंप्यूटेड टोमोग्राफी। क्लियर? तो ये इसमें कंप्यूटेड टोमोग्राफी। उसके बाद next, internal bleeding, muscular pain, fever, anaemia and blockage of intestinal passage, इस तरह के जो सिम्टम अगर आ रहे हैं तो ये किस तरह की डिजीज है? तो किस तरह की डिजीज के सिम्टम है? ये सारे एस्केरियासिस के सिम्टम है। ये सारे कौन सी बीमारी के सिम्टम है? एस्केरियासिस के, जो क्या है? Protozoan disease, helminthic disease, bacterial disease, viral disease. तो एस्केरिस क्या है? हेलमिंथीज है। करेक्ट आंसर सेकंड हो जाएगा, हेलमिंथिक डिजीज हो जाएगी, तो सेकंड ऑप्शन। क्लियर? उसके बाद देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट है which of the following is following statement is incorrect with reference to cannabinoids. Cannabinoids के लिए निम्न में से कौन सा कथन गलत है? इनकरेक्ट पूछा इसमें, तो कैनेबिनोइड के लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट के लिए पहला स्टेटमेंट है cannabinoid receptors present principal in the brain, correct है। सीएनएस में या ब्रेन में इसके रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं। Second, cannabinoids generally taken by inhalation and oral ingestion, ये भी करेक्ट है। इनहेलेशन और ओरल इंजेशन के थ्रू जो है वो इसको यूज करते हैं। Cannabinoids are depressant and slow down the body functions, ये गलत है। डिप्रेसेंट नहीं होते, ये क्या होते हैं? ये एक्साइटेटरी होते हैं, बॉडी को एक्साइट करने, एनर्जी लेवल को इन्फ्लुएंस करने के लिए होते हैं। तो डिप्रेसेंट या slow down body function, body functions को स्लो डाउन करने की बजाय क्या करते हैं, उसको ज़्यादा फास्ट करवाते हैं। इसीलिए डोपिंग करने वाले जो स्पोर्ट्स पर्सन है वो भी अपनी परफॉर्मेंस को बेटर बनाने के लिए, अपने एनर्जी लेवल को बढ़ाने के लिए कैनेबिनोइड्स का यूज करते हैं। इसलिए ये स्टेटमेंट जो है वो इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। उसके बाद है these are known for their effects on cardiovascular system of the body. Cardiovascular system पर बॉडी के जो है वो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम को इफेक्ट करने के लिए ये जाने जाते हैं, तो ये करेक्ट है। तो इसमें पूछा है इनकरेक्ट स्टेटमेंट, इसके लिए आपको देखना है, तो क्या आ जाएगा, थर्ड जो है वो इसके लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। क्लियर। अब आ जाए नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है apiculture can help to increase all production except. Apiculture क्या होता है, मधुमक्खियों का पालन। तो एपीकल्चर निम्न में से कौन से प्रोडक्शन नहीं कर पा रहा है, तो इनमें से हनी यील्ड, शहद का प्रोडक्शन होता है, ये सही है। क्रॉप यील्ड, फसली पौधों का, क्योंकि क्या होता है ये पॉलिनेशन भी कर रहे हैं, तो पॉलिनेशन करेंगे तो वहाँ क्रॉप यील्ड जो होते हैं या क्रॉप प्लांट जो होते हैं उनके प्रोडक्शन को भी इंक्रीज कर रहा है, तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। Crop yield. Fertility of soil, soil की फर्टिलिटी से इसका कोई लेना देना नहीं होता। Constituents used in indigenous medicine, देसी दवाइयों को बनाने वाले घटक में भी उनको भी ये इंक्रीज कर रहा है, उसके प्रोडक्शन को भी बढ़ा रहा है, क्योंकि शहद का प्रोडक्शन या हनी का प्रोडक्शन इससे बढ़ रहा है, तो ये भी सही है। तो किस एक को छोड़कर प्रोडक्शन को इंक्रीज कर रहा है, फर्टिलिटी ऑफ सॉइल, सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करने में इसका कोई रोल नहीं है। क्लियर। तो थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आप देखें, अब ये सेक्शन बी है, इसमें से 15 क्वेश्चन में से 10 क्वेश्चन जो है वो करने होते हैं। अब यहाँ question number 136, match column first with column second and choose the correct option. First और सेकंड कॉलम को जो है वो मैच करवाना है, जिसमें आप देखें यूस्पॉन्जिया, इसका स्केलेटन कैसा होगा, स्पॉन्जिन फाइबर से बनता है। Corals, corals exoskeleton of calcium carbonate, calcium carbonate का एक्सोस्केलेटन होता है जो कुछ जो है वो सिलेंट्रेट एनिमल्स पर प्रेजेंट होता है। Pinctada calcareous shell, calcium carbonate का कवच होता है, शेल होता है बाहर की तरफ पिंक्टाडा में। इकाइनस कैलकेरियस एंडोस्केलेटन, इकाइनस होता है इकाइनोडर्मेटा, जिनके अंदर कैलकेरियस ऑसिकल से बना हुआ एंडोस्केलेटन होता है। क्लियर। तो इनमें इसके अकॉर्डिंग जो मैचिंग अगर हम देखें तो पहले के साथ 3 फिर second three second first fourth, three second first and fourth, क्या आना चाहिए? सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ये ए के साथ थर्ड, बी के साथ सेकंड, सी के साथ फर्स्ट और डी के साथ फोर्थ। तो सेकंड ऑप्शन इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर? इसके बाद नेक्स्ट समझ में आ गया ना किस तरीके से आपको एक्सोस्केलेटन की मैचिंग करनी है इनके साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, mark the incorrect statement with reference to excretion in cockroach. Cockroach में एक्सक्रीशन के लिए क्या बताना आपको? इनकरेक्ट स्टेटमेंट को फाइंड आउट करना है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट में पहला स्टेटमेंट है excretion is performed by Malpighian tubules, correct है। Malpighian tubules present at the junction of foregut and midgut, ये इनकरेक्ट हो गया। कहां प्रेजेंट होता है? Midgut and hindgut. Midgut और हिंडगट के जंक्शन पे प्रेजेंट होता है, फोरगट के जंक्शन पे नहीं होता। क्लियर यहां तक? तो सेकंड स्टेटमेंट जो है वो इसमें इनकरेक्ट है। कॉकरोच आर यूरिकोटेलिक सही है, टेन टू ये वन फिफ्टी येलो ये भी सही है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है तो क्या आ जाएगा? सेकंड ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा इसका। क्लियर यहां तक? उसके बाद आप देखें नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 138। 138 में है, given below are the statement related with the functioning of different part of human brain with reference to the labelled structure in the diagram showing sagittal section of human brain. मानव के ब्रेन के सैजिटल सेक्शन में ए बी सी डी से ये अलग-अलग इसके फोर पार्ट्स दे रखे हैं। इनमें से आपको इसके साथ जो करेक्ट इसका डिस्क्रिप्शन है वो आपको बताना है। पहला है, A is a major coordinating centre for sensory and motor signalling. A क्या है यहाँ? ये थैलेमस है। ए इसमें थैलेमस है जो क्या शो कर रहा है? ए इसमें थैलेमस है जो थैलेमस किसको शो करेगा? तो यहाँ ए तो है थैलेमस, पहले आप इसको आइडेंटिफाई कर लें। ए थैलेमस है, बी हाइपोथैलेमस, बी हाइपोथैलेमस है, सी सेरिबेलम, सी सेरिबेलम है और डी मेडुला है, डी मेडुला ऑब्लोंगेटा है। क्लियर? तो पहला दे रखा है A is a major coordinating centre for sensory and motor signalling, correct है। थैलेमस ये काम करता है तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। B controls body temperature, urge, urge for eating and drinking, तो बी हाइपोथैलेमस है तो ये भी इसका काम भी सही है।
सी दे रखा है, C along with the amygdala and hippocampus involve in regulation of sexual behaviour, expression of emotional reaction. तो ये हाइपोथैलेमस करता है, जबकि सी क्या है, सेरिबेलम है, तो ये इनकरेक्ट हो गया। उसके बाद फोर्थ है, D converts short term memory into long long term memory. ये हिप्पोकैम्पल लोब करता है, जो सेरिब्रम का इंटरनल पार्ट है। क्या वो सेरिब्रम का इंटरनल पार्ट हिप्पोकैम्पल लोब है, उसका काम होता है ये, तो ये भी गलत हो गया। तो इसमें क्या पूछा है, how many statements are correct. Correct statement इनमें कितने हैं, तो दो स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है, तो सेकंड ऑप्शन इसका सही हो गया। कौन कौन से, फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट इसके करेक्ट है, बाकी थर्ड फोर्थ इसके इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। क्लियर। उसके बाद आप देखें 139, the ancestor of cave dwellers had normal eyesight. Cave dwellers गुफाओं में रहने वाले जो हैं जंतु, उनके पूर्वजों में सामान्य दृष्टि होती थी, have normal eyesight but due to living in continuous dark condition, continue dark condition में रहने के कारण animals lost the power of vision. उन एनिमल्स ने देखने की सामर्थ्य जो है वो खो दी। दिस स्टेटमेंट सिग्निफाइज, किसको सिग्निफाई कर रहा है, लेमार्क थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन। ये इवोल्यूशन की लेमार्क थ्योरी को सिग्निफाई कर रहा है, क्योंकि उन्होंने जब आईज को काम में लेना ही बंद कर दिया, वो अंधेरे ही अंधेरे में रह रहे हैं, तो आईज को काम में लेना ही बंद कर दिया, तो वो आई साइट उनकी खत्म हो गई। क्लियर यहाँ तक? तो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है ये, लेमार्क थ्योरी को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो करेक्ट आंसर इसका सेकंड हो जाएगा। क्लियर। इसके बाद आप देखें नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 140, 140 है, which of the following statement, which of the correct statement about menstrual cycle in primate female. तो प्राइमेट फीमेल में मेंस्ट्रुअल साइकिल के लिए करेक्ट स्टेटमेंट को हम आइडेंटिफाई करेंगे। पहला स्टेटमेंट दे रखा है, the secretion of gonadotropins increases gradually during the luteal phase. गलत हो गया, ल्यूटियल फेज में कभी भी इंक्रीज नहीं होते। कौन सी फेज में इंक्रीज होते हैं? फॉलिक्यूलर फेज में ये ग्रेजुअली इंक्रीज होते हैं। The primary follicles grow to become a fully mature Graafian follicle during menstrual phase. Menstrual phase में मैचुरेशन नहीं होती, ये भी incorrect. Both LH and FSH attain a peak level in the middle of cycle. Menstrual cycle के बीच में एफएसएच और एलएच हार्मोन अपने पीक लेवल पर आते हैं, जिसको हम एलएच सर्ज कहते हैं, और उसी कंडीशन में ओव्यूलेशन होता है। तो ये थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया। इसके बाद the corpus luteum secrete large amount of estrogen, ये गलत हो गया। कॉर्पस ल्यूटियम अगर सिक्रीट करेगी तो कौन सा सिक्रीट करेगी? प्रोजेस्टेरोन सिक्रीट करेगी।
क्लियर यहाँ तक? तो ये स्टेटमेंट भी इसमें इनकरेक्ट हो गया। तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? थर्ड स्टेटमेंट जो है वो इसके लिए करेक्ट स्टेटमेंट है, तो करेक्ट आंसर इसका थर्ड हो जाएगा। क्लियर? इसके बाद 141, Mister Arun with a genetic disease marries a phenotypically normal woman. Mister Arun में कोई जेनेटिक डिजीज है और वो किसी एक नॉर्मल वुमेन से शादी करता है। They have 3 sons and 3 daughters. All of the daughters have the same disease as their father, but none of the son is affected. The disease is caused by. इसमें मिस्टर अरुण जो है उसके खुद के जेनेटिक डिजीज है, उसके 3 बेटे 3 बेटियां हैं, उनमें से तीनों बेटियां इनमें डिजीज हो रही है, लेकिन उसके तीनों बेटे नॉर्मल है। इसका मतलब कौन सी डिजीज होनी चाहिए? इसके अंदर एक्स लिंक्ड रेसेसिव जीन है, इसमें एक्स लिंक्ड डोमिनेंट, क्योंकि सभी बेटियों में हो रहा है, तो एक्स लिंक्ड डोमिनेंट जीन जो है उसको ये रिप्रेजेंट कर रहा है। क्लियर यहाँ तक? फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि केवल फादर से जो डॉटर है उनमें डिजीज जा रही है लेकिन सन में नहीं जा रही। इसका मतलब एक्स लिंक्ड है, सभी डॉटर में जा रही है तो वो डोमिनेंट है। क्लियर यहाँ तक? ठीक है। 142 में इसमें दिया हुआ which of the following breeding technique used to develop Hisardale sheep. Hisardale sheep को डेवलप करने के लिए जो कौन सी टेक्निक, ब्रीडिंग टेक्निक को यूज किया गया, तो हिसरडेल भेड़ को दो अलग-अलग भेड़ की सीप की जो ब्रीड्स है उनके बीच क्रॉस करवा के तैयार किया गया, जिसमें एक मेरिनो रैम्स और बीकानेरी एवीज। तो ये दो डिफरेंट ब्रीड्स जो थी इनके बीच क्रॉस करवाया गया। तो दो डिफरेंट ब्रीड्स के बीच क्रॉस करवाते हैं तो उसको क्या कहेंगे? Cross breeding. क्लियर यहाँ तक? तो करेक्ट आंसर जो है वो इसमें क्या होना चाहिए? क्रॉस ब्रीडिंग जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड। तो इसका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट दिया हुआ है epithelial tissue which has a limited role in secretion and absorption, it provide protection against chemical and mechanical stress is. तो ये जिसका सिक्रीशन एब्जॉर्प्शन में लिमिटेड रोल हो और जो मेनली मैकेनिकल और केमिकल स्ट्रेस के अगेंस्ट प्रोटेक्ट करता हो वो कौन सा टिश्यू होगा? इनमें कंपाउंड टिश्यू होता है। तो इसमें सेकंड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा कंपाउंड टिश्यू। क्लियर? इसके बाद है 144, a colony of bacteria से A growing on a given medium has built in variation in terms of ability to utilize a feed component. A change in the medium composition would bring out only that part of the population, say B, that can survive under variant population and outgrows the others and appears as new species. This would happen within days. For the some something to happen in a fish or fowl would take million of years. ये आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ पूरा पैरा है कि अगर जीवाणुओं की एक कॉलोनी, बैक्टीरिया की एक कॉलोनी ए है, उसको किसी चेंज कल्चर मीडियम वाले उसमें रखा जाए तो उसमें से कुछ बैक्टीरिया सर्वाइव कर जाते हैं। जैसे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट पे अगर रख दें तो कुछ बैक्टीरिया उसमें सर्वाइव कर जाते हैं और वो एक नई पॉपुलेशन प्रोड्यूस कर देते हैं, और वही नई पॉपुलेशन जो है वो स्पीसीज बी के रूप में इवोल्व हो जाती है। अगर यही एक्स जो है, अब आपने देखा कि ये चीज़ कुछ दिनों के अंदर ही नई स्पीसीज इवोल्व हो गई। अगर ये बात हम फिश या किसी बर्ड्स के बारे में अगर हम बात करें तो उसमें कई लाखों वर्षों का समय लग जाता है। तो ये किस चीज़ को एक्सप्लेन कर रहा है? उपरोक्त वर्णन का श्रेष्ठ निष्कर्ष होगा। किस चीज़ को एक्सप्लेन कर रहा है? Above description can be concluded that the rate of appearance of new forms is linked to the life cycle और the life span. तो ये लाइफ साइकिल या लाइफ स्पेन पर डिपेंड करता है कि लाइफ साइकिल जिनकी कम टाइम की होती है, लाइफ स्पेन कम टाइम की होती है, उनमें इवोल्यूशन की रेट फास्ट होती है, उनमें नई स्पीशीज अपीयर हो जाती है, वो कुछ टाइम में ही अपीयर हो जाएगी। और जिनकी लाइफ स्पेन ज़्यादा लॉन्ग ड्यूरेशन की होती है उनमें नई स्पीशीज अराइज होने में कई सालों का समय लग जाता है। क्लियर? तो ये सेकंड ऑप्शन इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें नेक्स्ट 145, सेलेक्ट इनकरेक्ट स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट है इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखना है आपको। Transformation of normal cells into cancerous neoplastic cells may be induced by like physical, chemical और बायोलॉजिकल कार्सिनोजन एजेंट्स। करेक्ट है ये। तो ये बायोलॉजिकल कार्सिनोजन एजेंट हो या फिजिकल हो, केमिकल हो, उन सबसे ये नियोप्लास्टिक सेल्स में मॉडिफाइड हो जाती हैं। In biopsy a piece of suspected tissue cut into thick sections cut into thick sections are stained and examined under microscope by pathologist. तो ये करेक्ट है।
ये भी इसमें, ये थोड़ा सा इसमें ध्यान रख लें भी, इसको मोटे अनुच्छेदों में काट दिया जाता है, तो ये इनकरेक्ट हो गई, थिन सेक्शन में इसको काटते हैं। क्लियर यहाँ तक? एक थर्ड है physiological and bio physiological and pathological changes can be seen in MRI. तो फिजियोलॉजिकल और pathological changes can be seen in MRI, तो ये भी सही है। इनकरेक्ट पूछा इसमें, cancerous cells show decreased metabolic rate, ये सॉरी इंक्रीज्ड मेटाबॉलिक रेट, तो ये इनके अंदर जो है वो अधिक हो जाती है, ये इसमें decreased metabol increased metabolic rate, तो इंक्रीज मेटाबॉलिक रेट के हिसाब से ये करेक्ट हो जाएगा। Cancerous cells show increased metabolic rate, cancer कोशिकाओं में उपापचयी दर अधिक होती है, तो ये भी इन ये जो है वो करेक्ट हो गया। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है वो इसमें सेकंड हो जाएगा, तो ये सेकंड इसका करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर यहाँ तक? उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट है 146, 146 है सेलेक्ट इनकरेक्ट स्टेटमेंट, गलत कथनों का चयन कीजिए। पहला स्टेटमेंट है parapodia are lateral appendages present mainly in mollusc and used for swimming. इसमें दिया हुआ है parapodia are lateral appendages present mainly in mollusc and used for swimming, तो ये मोलस्का में होता है, ये गलत है। सेकंड है radula in mollusc is used for excretion, radula feeding के लिए होता है, एक्सक्रीशन में नहीं होता है, ये भी गलत है। एस्केलमिन्थीज आर डायसियस, ये करेक्ट है, यूनिसेक्सुअल होते हैं। Echinoderms larval stage shows bilateral symmetry, ये भी करेक्ट है। टीनोफोर्स आर डिप्लोब्लास्टिक, ये भी करेक्ट है। क्या पूछा है इसमें? इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन से हो जाएंगे? ए और बी, ए और बी इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गए इसके। क्लियर? तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद आप देखें 147, 147 में दिया हुआ है given below is a diagrammatic representation of exchange of gases at the alveolus and body tissue with blood and transport of O2 and CO2। इनमें O2 CO2 के ब्लड के साथ ट्रांसपोर्ट को और एक्सचेंज को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसमें choose the option which correctly fills in the blanks A B C D respectively. तो ए बी, सी और डी। ए बी सी डी जो है वो इसमें क्या है? तो ए तो सिस्टेमिक वेन जो है उस सिस्टेमिक वेन के अंदर इसका PO2 बताना है। एक में क्या बताओगे, सिस्टेमिक वेन के अंदर इसका PO2 बताएंगे। तो सिस्टेमिक वेन के अंदर PO2 अगर हम देखें तो कितना होता है, सिस्टेमिक वेन के अंदर PO2 होता है PO2 40 millimetre of hydrogen, और इनके अंदर जो है वो PCO2 इस जगह जो है वो कितना होगा, यानी B जो है वो क्या होगा, PCO2 होगा 45 मिलीमीटर ऑफ हाइड्रोजन। क्लियर। और उसके बाद यहाँ PO2 ये सिस्टेमिक आर्टरी में बताना है PO2 कितना होगा और PCO2 कितना होगा। तो सिस्टेमिक आर्टरी के अंदर PO2 जो होता है वो 95 मिलीमीटर ऑफ हाइड्रोजन होता है। क्लियर। PCO2 में ये PO2 systemic artery में 95 मिलीमीटर ऑफ हाइड्रोजन और PCO2 जो है वो इसमें होगा 40 मिलीमीटर ऑफ हाइड्रोजन। ये 40 मिलीमीटर ऑफ हाइड्रोजन, तो 40, 45, 95 और 40, ये इसके लिए करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, सेकंड इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? तो ये इसका करेक्ट आंसर हो गया। उसके बाद आप देखें next 148, the arrows illustrated in the given figure below indicate the direction of movement of materials in a part of the nephron. The filtrate here becomes B to blood plasma. तो यहाँ आप देखिए कि ये एरो से इनमें एक तरफ सिक्रीशन बता रहा है, एक तरफ रीएब्जॉर्प्शन बता रहा है। रीएब्जॉर्प्शन हाइड्रोजन आयन, ये सॉरी रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है बाइकार्बोनेट का, NaCl, H2O, nutrients, potassium ion. Secretion हो रहा है हाइड्रोजन आयन और अमोनिया का। तो यहाँ आप देख रहे हो कि न्यूट्री न्यूट्रिएंट्स अगर साथ में आ गया, ये इसमें न्यूट्रिएंट साथ में आया हुआ है, तो यहाँ डीसीटी और पीसीटी दोनों में लगभग ये चीजें तो दोनों में होती हैं, लेकिन यहाँ न्यूट्रिएंट आया हुआ है और NaCl आया हुआ है, इसका मतलब क्या है, ये पीसीटी में चल रहा है। इसका मतलब देखिए सिक्रीशन और रीएब्जॉर्प्शन पीसीटी डीसीटी में दोनों में होते हैं, लेकिन न्यूट्रिएंट्स का रीएब्जॉर्प्शन अगर हो रहा है, NaCl का रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है, इसका मतलब वो पीसीटी है। क्लियर यहाँ तक? फिर इसमें बता रहा है the filtrate here becomes B to blood plasma. PCT के अंदर जो फिल्ट्रेट होता है वो ब्लड प्लाज्मा से आइसोटोनिक होता है, जितना ब्लड प्लाज्मा के अंदर ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन होती है 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर, उतनी ही पीसीटी में होती है। इसका मतलब ए तो क्या है, पीसीटी, और बी की जगह क्या है, आइसोटोनिक। ए पीसीटी और बी की जगह आइसोटोनिक, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसका। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 149, identify A B C and D in the given diagram human skull, choose the correct option. तो ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है और डी क्या है। तो ये ए तो क्या हो गई, parietal bone, A parietal bone होगी जो किसमें दे रखी है, ए चौथे ऑप्शन में ही दे रखी है। A parietal bone, B frontal bone, C maxillary और डी हायोइड बोन। तो ये इनमें A parietal, B frontal bone, C maxillary और डी हायोइड बोन। तो ये इनके अंदर जो है वो आपने देखा, फोर्थ ऑप्शन इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये इसमें लास्ट क्वेश्चन है इसका, select the names of the hormones to which the following terms are associated. उन हार्मोन्स को सेलेक्ट करना है जिनके लिए ये टर्म यूज होती है। बायोलॉजिकल क्लॉक जो है वो कौन से हार्मोन के लिए आता है, मेलेटोनिन के लिए। प्रेगनेंसी हार्मोन कौन सा होता है, progesterone. Pregnancy hormone progesterone. Anti diuretic hormone ये एडीएच होता है, और मिल्क let down factor ये ऑक्सीटोसिन होता है। क्लियर। और हाइपर कैल्सीमिक हार्मोन पैराथार्मोन, ये पैराथॉर्मोन ये हाइपर कैल्सीमिक होता है, कैल्शियम आयन का रीएब्जॉर्प्शन करवाता है। तो ये इसके हिसाब से पहले मेलेटोनिन, प्रेगनेंसी हार्मोन में प्रोजेस्टेरोन और हाइपर कैल्सीमिक में पैराथॉर्मोन, उसके बाद एंटी डायूरेटिक उसमें एंटी डायबिटिक है, sorry anti diabetic hormone, anti diabetic में इंसुलिन और मिल्क let down hormone ये ऑक्सीटोसिन। तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो ये सारे जो है वो इसमें आपने देखा कि सारे किस तरीके से कौन से क्वेश्चन में करेक्ट आंसर क्या है। क्लियर यहाँ तक? तो ये सारा जो है वो आपने देख लिया, इस पेपर का सॉल्यूशन हो गया। क्लियर, समझ में आ गया होगा। Okay, thank you, bye.